Hello friends, future net institute में आपका मोस्ट वेलकम है। देखिए, आज हमारे सेशन का ये सिक्स्थ वीडियो है, छठा वीडियो है, और आज के वीडियो में हम लोग जानेंगे जो हमारे बोर्नियो के अंदर वोल्टेज और थर्मिस्टर वाला जो ऑप्शन होता है हमारा, हम लोग उसका कैसे यूज़ करते हैं, क्या यूज़ होता है उसका और उससे हमें क्या फ़ायदे मिलते हैं, आज हम लोग ये जानने की कोशिश करते हैं। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि हम लोग इन दोनों ऑप्शंस का कैसे यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, बोर्नियो को खोलेंगे। ये हमारा छठा वीडियो है, आपको मालूम है इससे पहले पांच वीडियोस आ चुके हैं और उन पांचों वीडियोस में हमने बोर्नियो में जितने भी ऑप्शंस होते हैं हमारे, बिटमैप, हार्डवेयर सोल्यूशन और डायोडा वैल्यू और सिमेटिक, वो सारी चीज़ों के बारे में हमने बहुत डिटेल से बताया है, एक्सप्लेन किया हुआ है। तो आपको अगर बोर्नियो चलाना नहीं आता है तो आप जा कर के हमारा वीडियो नंबर एक से, सेशन वन से स्टार्ट करके और ये सारे वीडियोस देख सकते हैं। बहुत लंबे वीडियोस नहीं हैं, पंद्रह पंद्रह बीस बीस मिनट के वीडियोस हैं, जिसमें आपको ये पूरी डिटेल्स दी गई है, पूरी जानकारी दी गई है बोर्नियो के बारे में कि इसका कैसे यूज़ किया जाता है। तो आज ये हमारा छठा वीडियो है, इसमें हम लोग वोल्टेज और थर्मिस्टर के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। तो अभी हमने बोर्नियो को खोल लिया है और खोलने के बाद मोबाइल फ़ोन कंटेंट वाले ऑप्शन पर भी क्लिक कर दिया है। क्लिक करने के बाद में अभी ये हमारा लोड होता है, थोड़ा टाइम लगता है इसको लोड हो जाने देते हैं। देखिए ये हमारा डेटा लोड हो गया और लोड होने के बाद में ये हमें चार ऑप्शन खुल करके मिल गए। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं मोबाइल फ़ोन सोल्यूशन में हमने आपको बताया था इसको कैसे खोलना होता है, ये पूरी डिटेल्स हमने आपको हर वीडियोस में बताई हुई है। उसके बाद में पहले जब मोबाइल फ़ोन सोल्यूशन पर क्लिक करते हैं तो सबसे पहले कंपनी के नाम आते हैं, ब्रांड के नाम आते हैं। ब्रांड पर क्लिक करने के बाद मॉडल्स नंबर आते हैं। मॉडल्स नंबर पर क्लिक करने के बाद में हमारे सामने इस तरीके से ऑप्शंस आते हैं, जिसमें से हम लोग बिटमैप के बारे में जान चुके हैं, डायोडा वैल्यू के बारे में भी जान चुके हैं, हार्डवेयर सोल्यूशन के बारे में भी पढ़ चुके हैं, सिमेटिक्स के बारे में भी पढ़ चुके हैं। आज हमारे ये दो लास्ट बचे हुए हैं, इसके बाद हम लोग बाकी की ये जो ऑप्शंस हैं इन ऑप्शंस के बारे में देखेंगे कि इन ऑप्शन का क्या यूज़ होता है, इससे हमें क्या बेनिफिट मिलता है। तो चलिए हम लोग इन दोनों भी चीज़ों को देखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग इसका थर्मिस्टर वाला ऑप्शन जो है इसको क्लिक करके खोलते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या है। देखिए जब हमने इसके अंदर थर्मिस्टर वाले ऑप्शन को खोला तो यहाँ पर हमें तीन जगह पर कुछ दिखा रहा है, देखते हैं क्या दिखा रहा है। तो देखिए सबसे पहले इसने ये दिखाया कि इसमें ये इसका एक कोड नंबर है आर डी फाइव ज़ीरो वन और लिखा हुआ है टी एच, टी एच मतलब thermal, quiet thermal hundred kilo ohm. Hundred K का मतलब यहाँ पर ये एक थर्मल रजिस्टर लगा हुआ है जो हमारे क्वाइट थर्मल के सर्किट को सेंस करके उसको इक्वल रखता है, उस सेंसर इस इस सर्किट को बराबर रखता है। और ये जो हमारी आईसी आप देख रहे हैं, ये हमारी आईसी है जायरो सेंसर। जायरो सेंसर के बिहाफ पर एक तो हम लोग अपने मैप लोकेशन का पता लगा सकते हैं, दूसरा हमारा कहीं ना कहीं टेम्परेचर जो हम लोग अपने मोबाइल से नापते हैं उसके। तो इसलिए क्या करा गया है कंपनी ने इस सर्किट के अंदर ये थर्मल सर्किट एक लगाया हुआ है, जिससे थर्मल की सेंसिंग इस आईसी के द्वारा कराई जा सके। और इस आईसी को कराने के बाद में हमें जब हम लोग उन दोनों ऑप्शंस का जायरो सेंसर का यूज़ करें तो हमारा ये सर्किट अच्छे तरीके से काम करे। तो ये क्वाइट थर्मल यहाँ पर लगा हुआ है। दूसरा हम लोग देखते हैं आगे क्या है, ये हमारा ये वाला थर्मल है, ये इसका नाम लिखा हुआ है एसडीएम थर्मल। एसडीएम थर्मल मतलब सीपीयू के लिए ये थर्मल रजिस्टर हमारा लगाया गया है, जिसकी वैल्यू 100 किलो ओम की है। और इसको आप ये भी समझ सकते हैं कि ये हमारे सीपीयू के टेम्परेचर को बराबर, मतलब फ़ोन के टेम्परेचर से बैटरी के टेम्परेचर के इक्वल रखने के लिए लगाया जाता है। मतलब हमारे सीपीयू का जो टेम्परेचर है, जब हम लोग उसको वर्किंग मोड में लेकर के आते हैं तो हमारे फ़ोन का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा ना हो जाए या हमारे सीपीयू का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा ना हो जाए, तो ये क्या करता है, सीपीयू के टेम्परेचर को इक्वल रखता है, बराबर रखता है, ताकि हमारे फ़ोन में किसी तरीके की कोई गड़बड़ी ना हो। तो ये ये थर्मल दिया हुआ है। दूसरा एक यहाँ पर हमारा ईएमएमसी के लिए भी इसने एक थर्मल लगाया हुआ है। तो हमारे मोबाइल में इसी तरीके से कई सारे थर्मल होते हैं, जैसा आप लोगों को मालूम होगा एक बैटरी का टेम्परेचर का थर्मल होता है, एक CPU APC thermal application processor thermal होता है। दूसरा आप हम लोगों ने देखा है एक जायरो सेंसर के लिए थर्मल लगाया गया है, यहाँ पर ये जायरो सेंसर के लिए थर्मल लगा हुआ है। तो ऐसे करके इसमें सिर्फ हम लोगों को इस थर्मल के बारे में जानकारी दी गई है, बाकी ये कैसे काम करता है, ये कैसे काम करता है, ये कैसे काम करता है, या इनके फॉल्टी होने पर क्या-क्या प्रॉब्लम्स आती हैं, ये सारी चीज़ें अगर आपको सर्किटों की नॉलेज है तो आपको समझ में आएगा। जैसे हम आपको थोड़ा सा हिंट दे देते हैं कि जैसे ये वाला जो हमारा एसडीएम थर्मल है, इसको एपीसी थर्मल भी हम लोग कहते हैं। तो ये थर्मल जो हमारा होता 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 है, ये हमारे सीपीयू और फ़ोन के टेम्परेचर को इक्विवेलेंट रखता है, बराबर रखता है, ताकि दोनों का टेम्परेचर मिसमैच ना हो जाए, जिसकी वजह से आपका फ़ोन या आपके सीपीयू में कोई दिक्कत हो जाए और आपका फ़ोन डेड हो जाए। ये ईएमएमसी के थर्मल के लिए लगाया गया है। और दूसरा ये वाला जो सेंसर है, ये जायरो सेंसर के लिए लगा हुआ है, यानी हमारे टेम्परेचर की जानकारी या हमारे डिस्टेंस वगैरह इसी से नापी जाती है। तो यहाँ पे ये दोनों तीनों थर्मल का इस तरीके से यूज़ होता है। बाकी सर्किट कैसा है वो आप जब तक इसके बारे में पूरे अच्छे तरीके से समझ नहीं लेंगे, सर्किट की नॉलेज नहीं हो जाएगी, तो ये कैसे काम करता है ये आपको नहीं पता होगा। हमने आपको ये क्या काम करता है ये बता दिया है।
तो थर्मिस्टर के ऑप्शन में बेसिकली आप ऐसा समझ सकते हैं कि सिर्फ आपको जो हमारे मोबाइल के अंदर थर्मिस्टर रजिस्टर लगे होते हैं, थर्मल रजिस्टर लगे होते हैं, उनके बारे में जानकारी दी जाती है कि ये कहाँ पर लगे हुए हैं और कितनी वैल्यू के हैं। तो ये हो गया हमारा थर्मिस्टर वाला पार्ट। अब हम लोग देखते हैं इसके अंदर जो अगला पार्ट है वोल्टेजेस का, इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें हैं। तो सबसे पहले हम लोग वोल्टेज को खोलते हैं। देखिए जैसे ही हमने वोल्टेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करा, इसने तीन टाइप के वोल्टेज दिखाए। पहला सीपीयू वोल्ट, तीसरा इन आउट वोल्ट और तीसरा यूएफएस एमएमसी वोल्ट। तो सबसे पहले हम सीपीयू वोल्ट पर क्लिक करते हैं और देखने की कोशिश करते हैं कि इसके अंदर क्या है। देखिए सीपीयू वोल्ट पर क्लिक करने के बाद हमें ये पता चला कि जो हमारी पावर आईसी के द्वारा सेकेंडरी वोल्टेज बनाए जाते हैं और बना करके हमारे सीपीयू को पहुंचाए जाते हैं, तो वो वोल्टेज किन-किन कैप से होते हुए कहाँ पर जाएंगे और कितने जाएंगे, ये जानकारी हमें यहाँ पर दी गई है। लेकिन इसमें एक दिक्कत ये है कि अभी इन्होंने इसको पूरे तरीके से अपडेट नहीं किया है। तो यहाँ पर अगर आप गौर से देखेंगे, ध्यान से देखेंगे, तो आपको देखने को ये मिलेगा कि जैसे हम आपको दिखाते हैं, जैसे ये कैप है, इस कैप पर इन्होंने इसका नंबर बता दिया कि इसका नंबर है सी चार सौ छब्बीस। इन्होंने एक चीज़ और बता दी, वीरेक यानी ये वोल्टेज रेगुलेशन वाला वोल्टेज है और एल डी ओ नंबर फोर से बनाया गया है। लेकिन यहाँ पर आप देखिएगा, यहाँ पर कितना वोल्टेज आएगा ये नहीं बताया इन्होंने। तो ये इन्होंने जानकारी तो दी सेकेंडरी लाइन के बारे में, लेकिन एक अधूरी जानकारी दी है, कंप्लीट जानकारी हमें यहाँ पर इन्होंने नहीं दी। अगर ये कंप्लीट देते तो कहीं ना कहीं हमें ये ज़रूर पता चल जाता कि यहाँ पे जो सेकेंडरी वोल्टेज बनते समय जो वोल्टेज होते हैं, जो पावर के से बन करके सीपीयू को जाते हैं, वो कितने वोल्टेज होते हैं, कैसे वोल्टेज होते हैं। लेकिन यहाँ पर इस तरीके की कोई जानकारी नहीं है, सिर्फ कैप के बारे में दिया गया है, उसका नंबर और कौन से बक से। अब जैसे देखिए ये वीरेग S four, S five, S six, यानी ये तीन बक आईसीओ से ये वोल्टेज बन करके इस कैप पर आएगा। एस फोर का मतलब होता है बक फोर, एस फाइव का मतलब बक फाइव, एस सिक्स का मतलब बक सिक्स। और यहाँ पर जैसे आप देख रहे हैं कि ये लिखा हुआ है वीरेग एस ट्वेल्व एस वन तो मतलब बक वन, एल थ्री मतलब एल डी ओ थ्री, एल सत्रह मतलब एल डी ओ सत्रह, एल इलेवन मतलब एल डी ओ इलेवन। और यहाँ पर आप एक चीज़ देखेंगे कि जैसे सिर्फ एक जगह पर ये वोल्टेज दिया हुआ है वीरेग एल टेन वन पॉइंट एट, लेकिन इसके अलावा और कोई वोल्टेज यहाँ पर मेंशन इन्होंने नहीं किया हुआ है। लेकिन अगर कहीं ना कहीं ये वोल्टेज देते तो हमें सेकेंडरी लाइन को सॉल्व करने में बहुत आसानी हो जाती। और आज नहीं तो कल ये इस ऑप्शन को जब अपडेट करेंगे तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन होगा हम लोगों के लिए और हमारी रिपेयरिंग की फील्ड में बहुत काम आने वाला ऑप्शन है ये सीपीयू वोल्ट। तो इसका यूज़ हम लोग इस तरीके से कर सकते हैं। बाकी हम लोग अगला देखते हैं, अगला ऑप्शन जो है हमारा इन आउट वोल्ट का, उसमें क्या है। इन आउट वोल्ट पर क्लिक करने के बाद भी हम लोगों को यहाँ पर ये देखिए पावर आईसी, या ये हमारी जैसे ये एक आईसी लगी हुई है, ऑडियो आईसी, इस आईसी पर यहाँ पे इसके आसपास कौन कौन से कंपोनेंट पर क्या क्या, देखिए सेम वही चीज़ यहाँ पर भी हुई है। इन्होंने क्या करा है, सेकेंडरी वोल्टेज बताने की कोशिश तो करी है, लेकिन यहाँ पर इन्होंने कुछ के तो वोल्टेज दिखाए लेकिन कुछ के नहीं दिखाए। देखिए जैसे यहाँ पर एल डी ओ चौदह का जो 1.8 बनता है वो दिखाया है, एल डी ओ टेन का 1.8 बनता है वो दिखाया है, एल डी ओ थ्री का 1.0 बनता है वो भी दिखाया है, एल डी ओ फाइव का 2.7 बनता है वो भी दिखाया है, उसके बाद एल डी ओ वन का 1.2 बनता है वो दिखाया है, फिर उसके बाद एल डी ओ पंद्रह का से जो बनता है वो नहीं दिखाया है। ऐसे ही करके देखिए यहाँ पर, तो जब ये जो हमारा वोल्टेज वाला ऑप्शन है ये पूरे तरीके से अपडेट हो जाएगा, जिस दिन भी अपडेट हो जाएगा ये ऑप्शन हमारे लिए बहुत यूज़फुल होगा, बहुत ज़्यादा, क्योंकि आजकल के जितने भी फ़ोन हैं उन फ़ोनों में डेड समस्या एक आम बात है और सबसे ज़्यादा उसके अंदर डेड फ़ोन के अंदर अगर कुछ फॉल्टी होता है तो वो सेकेंडरी लाइन फॉल्टी होती है। अब सेकेंडरी लाइन का एक अपना सीक्वेंस है, अपने एक वोल्टेजेस हैं, यानी हम लोग सेकेंडरी लाइन के भी पर ये पता लगाते हैं कि हमारी पावर सही काम कर रही है नहीं कर रही है, हमारा सीपीयू सही काम कर रहा है नहीं कर रहा है, हमारी ईएमएमसी काम कर रही है नहीं कर रही है। तो ऐसे करके हम लोग यहाँ से उन सारी चीज़ों के बारे में जानकारी ले सकते थे, लेकिन <clears throat> जानकारी अधूरी दी है। हो सकता है भविष्य में इसको ये लोग और अपडेट करें, तो जब ये अपडेट करेंगे तब ये हमारे लिए बड़ा अच्छा ऑप्शन, यूजफुल ऑप्शन होएगा। अब इसमें एक ऑप्शन और है U F S E M C volt का, इसको हम लोग देखते हैं इसके अंदर क्या है। देखिए इसके अंदर जब हमने क्लिक करा तो इसके इसमें हमें इन्होंने ये दिखाया है, एक तो क्लॉक का रजिस्टर दिखाया है, उसकी 33 ओम का रजिस्टर लगा है, आर दो दो सौ चार ये इसका सीमेटिक का कोड नंबर है और ये क्लॉक का रजिस्टर है। अब और आगे देखते हैं इसमें और भी इन्होंने कुछ दिखाने की कोशिश करी है और क्या दिखाया है। देखिए यहाँ पर इन्होंने जो ईएमएमसी के वोल्टेज होते हैं इन्होंने वो दिखाए हैं। अब जैसे यहाँ पर इन्होंने दो कैप पर वोल्टेज दिखाए हैं, जैसे इस कैप का नंबर है सी दस पंद्रह वीरेग एल बारह ए, उसके बाद यहाँ पर इन्होंने दिखाया है सी दस तेरह वीरेग एल इलेवन सी, लेकिन यहाँ पर इन दोनों ही कैप पर इन्होंने वोल्टेज नहीं दिखाया है, सिर्फ ये बताया है कि इन दोनों कैप्स पर वोल्टेज आते हैं। अब अगर आपको ये बात मालूम है कि ईएमएमसी को काम करने के लिए कितने टाइप्स के वोल्टेज होते हैं, कितने टाइप्स के वोल्टेज बनते हैं, कहाँ से बनते हैं, कैसे बनते हैं, क्या वोल्टेज होते हैं, तो आप इसके बारे में समझ जाएंगे। क्योंकि अब हमें मालूम है कि भाई इसमें वीरेग एल इलेवन सी और वीरेग एल ट्वेल्व ए एक पर टू पॉइंट एट बनेगा, एक पर वन पॉइंट एट बनेगा। अब मुझे मालूम है तो मैंने आपको बता दिया। अब नहीं मालूम है आपको या नहीं जानकारी है तो क्या आप कभी इस बारे में समझ पाएंगे कि ईएमएमसी को भी काम करने के लिए वोल्टेज कितने चाहिए होते हैं कितने नहीं। जबकि ये ऑप्शन जो इन्होंने दिया था ये बड़ा यूज़फुल ऑप्शन था। अगर इसको ये अपडेट कर दें, जल्दी कर दें, तो ये कहीं ना कहीं हमारे टेक्नीशियंस के लिए ये बहुत फ़ायदेमंद होगा। तो आज के वीडियो में हम लोगों ने सीखा कि थर्मिस्टर का क्या यूज़ होता है और वोल्टेज का क्या यूज़ होता है। अब अगले वीडियो जो हम लोगों का होने वाला है उस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि ये जो हमारे और भी ऑप्शंस हैं, जैसे हम आपको बता दें, जैसे एक तो हमारा ये ऑप्शन है सिस्टम ऑन चिप, एक है आईसी डेटा शीट और एक है आईसी डायोडा वैल्यू। इन ऑप्शन का क्या यूज़ होता है हम अगले वीडियो में ये सीखेंगे और उसके अगले वीडियो में हम लोग इन सारे ऑप्शंस का यूज़ भी सीखेंगे कि इन सारे ऑप्शंस का क्या-क्या यूज़ होता है पर्टिकुलर, वो सारी चीज़ें। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में। Thank you so much.